कोई भी इंसान 100% positive या 100% negative नहीं हो सकता 4 में से 3 बातें positive करने वाले लोग positive person और 4 में से ही 3 बातें negative करने वाले लोग negative person कहलाते हैं हमें खुद पे कितना भी confidence हो कि हम बहुत ही positive person हैं लेकिन according to situation शायद हम भी कभी ने कभी बहुत सी बातें negative कर जाते हैं जो कहीं ना कहीं दूसरों को या कई बार हमें खुद को भी hurt कर जाती हैं और अगर आप positive person हैं तो जल्दी ही आपको ये realize भी हो जाएगा कि आपको इस तरह से सोचना या फिर बात करना नहीं चाहिए था लेकिन negative लोगों की क्या पहचान होती है और उनसे कैसे deal करना है चलिए आज इसी के बारे में बात करते हैं Hello everyone, welcome back to my channel First of all, negative person भी हमारी society का एक ऐसा पार्ट हैं जिसे चाहकर भी हम ignore नहीं कर सकते इनकी life में jealous और stress की वज़ा से frustration इतनी बढ़ जाती है कि आप इनसे किसी भी topic पे बात कर लें इनकी बातों में आपको सिरफ complaint और criticism की ही जलक मिलेगी और बड़ी बात तो ये है कि इन्हें कभी realize भी नहीं होता कि ये ऐसा कुछ कर रहे हैं इसलिए इन पे गुसा कम और दया जादा आनी चाहिए ऐसे लोग ना अपनी life में कभी खुद खुश रहते हैं और ना ही दूसरों को खुश देख सकते हैं अब ऐसे लोगों से कभी कबार meeting हो तो उन्हें ignore किया जा सकता है लेकिन ऐसा कोई person बहुत ही close relation में हो या कोई family member ही हो तो क्या करें क्योंकि हर वक्त ऐसे लोगों से deal करने से पूरी energy का the end हो जाता है तो simply कुछ चीजें हैं जिने apply करके हम ऐसे लोगों को handle कर सकते हैं first of all जहां तक हो सके family और relationships को value दें क्योंकि आप नहीं जानते कि कोई आप के साथ या आप किसी के साथ कब तक हो किसी की बात बहुत चुपती हो तो जो उसने कभी आप के साथ अच्छा किया हो positive किया हो उसके बारे में सोचें और उनकी बुरी बातों को ignore करें अपने brain का remote अपने ही हाथ में रहे तो अच्छा है ताकि आप चब चाहें उसे off on कर सकें ना कि कोई दूसरा क्यूंकि रिष्टों को तोड़ना तो बहुत easy होता है लेकिन वापिस जोड़ते वक्त सबकी ego बीच में आ जाती है और रिष्टे बिखर जाते हैं दूसरी बात कि अगर किसी person की thoughts suddenly किसी situation की वज़ा से positive से negative होए हैं तो उनकी situation को change करके या अपना supportive attitude दिखा के हम उनकी help कर सकते हैं क्यूंकि कई बार थोड़ा सा support और motivation किसी की life change कर देता है So please अपने positive attitude और powerful thoughts से ऐसे लोगों की help ज़रूर करें या हो सकता है कि सिरफ आपकी sympathy उनका attitude change कर दे लेकिन बात करें कुछ ऐसे लोगों की जिनके अंदर negativity इस कदर भरी होती है कि उनको आप तो क्या कोई सादू महात्मा भी change नहीं कर सकता ऐसे लोग अच्छी condition में भी हमेशा रोते ही रहेंगे खुद को और दूसरों को criticize करते रहेंगे और इनकी complaint list इतनी लंबी होती है जो कभी खतम ही नहीं होती कभी अपनी condition से, कभी लोगों से कभी news से और नहीं तो मौसम तक से शिकायत रहती है और इनके साथ deal करते करते patience खतम हो जाती है क्योंकि as a human गुसा हमें भी आ सकता है चाहे उसकी intensity बहुत कम ही क्यों नहीं हो लिकिन एक बात हमेशा याद रखें कोई आपकी attention तब तक नहीं ले सकता तब तक आपको effect भी नहीं कर सकता जब तक आप ना चाहें I know it's hard कि कोई आपके बारे में continuously bad statement देता रहे और आप effect ही ना हो but have patience and give some time to them without saying anything कई बार आपकी चुपी अपने आप उन्हें realize करवा देती है कि वो गलत है but अगर किसी का mind worst situation में जा चुका है तो उन्हें कभी realize ही नहीं होगा कि वो कुछ गलत कर रहे हैं और वो आपके silence को आपकी weakness समझेंगे then you have to put a step forward by saying कि अब ये acceptable नहीं है but please never use bad words to anyone यही पहचान होती है positive person की कि वो कभी abusive language का use नहीं करते हैं इतना कह देना ही काफी है कि मुझे आपका ये behavior पसंद नहीं so be careful next time जो लोग continuously आपके साथ bad behavior करते हैं better है कि वो आपकी life से out हो जाएं और जिनको life से out नहीं कर सकते उनको mind से out कर दे behave like की वो आपकी life में exist ही नहीं करते क्योंकि ऐसे लोगों को समझाने की कोशिश करना मतलब continuously अपनी energy waste करना but yes अगर आप strong हैं तो उन्हें समझा समझा के अपनी energy test कर सकते हैं but simple सी चीज है अपने इलावा आप किसी को change नहीं कर सकते और ना ही किसी के actions को control कर सकते हैं सो कोशिश करना भी बेकार है और खास कर उन लोगों को जिनका behavior bad से worst होता जा रहा हो उनकी हर negative बात को सुने लेकिन एक बात पे भी खुद को effect होने ना दे बलकि ऐसे situation में जादा मस और जादा खुश रहके दिखाएं बिना उनकी बात पे react के उन्हें realize करवा दें कि वो आपको effect नहीं कर सकते पान लेजिए कोई आपके सामने किसी के बारे में negative बात करता है या किसी को criticize करता है जिसे सुनना आपको पसंद नहीं तो उसी के बारे में एक positive बात करके आप उनकी statement को fail कर सकते हैं जिससे उनको अपनी कही हुई बात पे शर्मिंदगी महसूस होगी उम्र में आपसे कोई बड़ा हो या छोटा अपने points को इतने smart way में बिना rudeness के साथ present करें कि next time बात करने से पहले वो दो बार सोचें और अपनी ही कई बात पे शर्मिंदगी हो जाए कई बार तो ऐसे लोगों की बज़ा से same ही situation हमें बार बार face करनी पड़ती है so do homework first कि next time आपने क्या और कैसे reply करना है और वो भी पूरे confidence के साथ लोगों को ये बता देना कि वो आपको hurt कर रहे हैं कोई बुरी बात नहीं मेरे साथ जब भी ऐसा कभी हुआ है तो मैंने हम, हाँ, हाँ जी ये तो है ओके, और रियली जैसे अटपटे words का इस्तेमाल करके जिनका उनकी बात से कोई connection भी नहीं था सामने वाले को realize करवा दिया कि मुझे उनकी बात में कोई interest नहीं है मैंने पहले भी कहा है मैं बहुती state forward woman हूँ अपनी responsibilities को निभाने के साथ-साथ रिष्टों की value करना भी जानती हूँ लेकिन लगातार मेरा use करके भी मुझे value ना देने वाले लोगों से मैं खुद को दूर कर लेती हूँ मैं mentally कितनी भी strong रहूँ लेकिन unnecessary अपनी brain को examine करते रहने का मुझे कोई shock नहीं Don't allow people to hurt you again and again Say no to their unacceptable behavior with smartness and by using some respective words So जहां तक हो सके cool and calm रहके relations को बचाने की कोशिश करें लेकिन ये भी याद रहे कि कोशिश दोनों तरफ से हो तो ही वो रिष्टे strong बनते हैं जादा कुछ नहीं पर इतना जरूर कहूंगी negativity फैलाने वाले लोग अंदर से बहुत ही unhappy होते हैं शायद उनकी life में उनके साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा होता और कई बार तो उसका reason वो खुद ही होते हैं सो जितना हो सके उन्हें इग्नोर करें और अपने लिए और जो आपको प्यार करते हैं उनके लिए अपने चेहरे की smile को किसी भी situation में खोने ना दे सो see you in the next video till then bye, take care and stay healthy